नमस्कार आज हम डिस्कस करेंगे HP Public Service Commission का previous year का पेपर यह जो हिमाचल प्रदेश Public Service Commission का previous पेपर है इसका आज देखिए हम History के से स्टार्ट करेंगे और Important Questions को जो हम डिटेल से डिस्कस किया जाएगा ताकि आपको आपके आने वाले एक्जाम में जो हो help मिल सके History के सेक्शन को स्टार्ट करें उससे पहले एक छोटी सी जानकारी आपको देता हूँ देखिए जानकारी आपके लिए यह है कि टेलिग्राम पर जो हम quiz डालते हैं ना डेली वहाँ पर कुछ questions मैं ऐसे बता रहा हूँ अभी आपको जो हमने वीडियो में भी डिसकस किया है परन्तु फिर भी बहुत सारे लोगों ने गलत उनको टिक किया है एक हमने question वहाँ पर डाला था ब्लोकरा सीरीज के कांगड़ा पार्ट से कि उत्पी ने अपनी भुस्तक तारीखे यामिने में त्रिगर्थ का नाम उले किया है तो त्रिगर्थ को क्या कहकर उसने वहाँ पर उले किया है तो भीम नगर कहकर उले किया है बहुत सारे लोगों ने ये अंसर गलत बताया था तो ध्यान रखें भीम नगर कहकर उसको जुताओ वो क्या किया था उसका उलेक वहाँ पर किया था एक और इसी तरह का क्वेशन था क्वेशन ये था कि हिमाचल प्रदेश किस वरस जुताओ केंदर प्रशाशन यहाँ से चला रहा था तो 1948 में आपने ध्यान रख रहा है कि 1948 में जब हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ था तो उस टाइम सेंटर के द्वारा इसको एड्मिनिस्टर जुताओ किया जाता था जो केंदर शासित था केंदर शासित अलग से है जो 1956 में बना था यहाँ पर कनफ्यूज हो गया और सभी ने 1956 टिक कर दिया 1948 के उपर बहुत कम लोगों ने ध्यान दिया तो ध्यान रखे 1948 जो हो सही अंसर होगा यह अगर आपने टिक किया होगा तो आपको सही अंसर भी पता एक मानिक शासित ने जो हो ट्रिपूरा के मुक्यमंत्री के रूप में शावत लिये है ये फारी थर्टी तरी 1% बच्चों ने जो था वह सिर्फ सही गलत के था बाकि सभी ने जुथा ये गलत ही टिक किया था तो यह ध्यान रखना है तो ध्यान रखें इन इन क।श्शन question number 146 के आप भूसते हैं यहाँ पर बोलते हैं who of the following has not contributed towards the painting तो बोलते हैं कि निम्मलिखित मैंसे किस ने चित्रकला में जो था वो योगदान नहीं दिया था देखो अगर हम चित्रकला की बात करते हैं इन मैंसे कि चित्रकला के चित्र में इन मैंसे किस का योगदान जो था वो नहीं रहा था question number 146 का इसका सही अंसर होगा option भी राम सिंग राम सिंग का जो contribution था वो चित्रकला में नहीं रहा था और आपने ध्यान रखना है कि राम सिंग जो है किस आंदोलन के साथ जो हैं जुड़े हुए हैं तो ये कुका अंदोलन के साथ जुड़े हुए हैं कुका अंदोलन के साथ जुड़े हुए हैं इनका पूरा नाम बाबा राम सिंग है ये भी आपको पता होना चाहिए तो अब राम सिंग के बारे में confusion नहीं होना चाहिए यहां पर अमरिता शेरगिल दिया गया है यह पेंटिंग के साथ जो है जूरी हुई है और अमरिता शेरगिल का धियान रखना है कि इनका जनम कहां पर हुआ था है H.P. हिमाशल के जो एक्जाम हुए है है वहां पर यह बहुत बार question पूछा गया है इनका जनम जो था वो बुद्धाबेस्ट में हुआ था हंग्री की capital है बुद्धाबेस्ट यहां पर इनका जनम जो था वो हुआ था और उस time, India Unite हो था तो पाकिस्तान के Lahore में जो था वो इनकी मृत्यू जो था वो हुई थी इनका पेंटिंग में बहुत ज़्यादा कॉंट्रिबुशंञ था ये धियान रखें अभींद्र नात की बारे में धियान रखना है कि ये भी पेंटिंग के साथ जुड़े हुए है और रवी वर्मा ये भी पेंटिंग के साथ जो हैं वों जुड़े हुए हैं अगला question देखते हैं question number 147 बोलते हैं of the following woman who had not joined the gandhian moment तो बोलते हैं कि निम्मलिकित मैंसे इस्तरियां को नाम दिये गए हैं इसे कौन सी इस्तरि गandhi अंदुलन में नहीं जुड़ी थी या फिर गandhi अंदुलन का भाग नहीं यहां पर उन्होंने लिया था question number 147 के अगर हम बात करें तो option D सही answer होगा पुतली बाई पुतली बाई जुड़ा इन्होंने भाग नहीं लिया था ऐनका ढесь का लोगोड़र को इनका जनफ होताओ और 1869 एर था जिस दौरान जिस दिन जिस tourists यह मैं नका जनम हना था पूरबंदर मैं का जनम होत इनको एसे हिनए था नातु राम घोड़ना 30 January को प्रेश अने कि खिए गये था 1948 जो था वो यह था और दिल्ली के बिल्ला हाउस में जो था हो अच्याशिनेट किया गये था इनकी स्पाउस जो थी इनकी पत्नी जो था जो थी उनका नाम था कस्तुर्बा कस्तुर्बा गांधी कस्तुर्बा गांधी इनकी पत्नी का नाम था और आपने ध्यान रख वोटा बहन भी का जाता था और यह इंडिया की पहली महिला ट्रेड यूनियन लीडर फित रोजनी नाइड़न को बारी माँ, जानता हैं कि इंडियन बहुत की पहली भारती अधेक्स था यह बदी इन्हों ने जो था 1925, भारती राश्टर राश्टर कोंगरिस का से सै शेल他们 उसकी धक्सता जो था वो इन्होंने की थी और सरला देवी चौधराने की बात करें तो ये जो था ना ये टेगोर्जी की नाइस थी यानिके उनकी भतीजी थी और इन्होंने 1912 में एक सौंग है भारत भागय विधाता सौंग इसको परफॉर्म किया था 1912 में तो बोलते हैं कि भारत से धन निश्काशन के सिदांत का किस ने विरूद किया था अब देखो एक ड्रेन ऑफ वेल्थ की थी आई थी इसका विरूद भी हुआ था आपको ये गयात होना चाहिए पहले जानियें की विरूद किस ने किया था बिरूद किया गया था मौरिस डी मौरिस के द्वारा option A सही अंतर है मौरिस डी मौरिस ने जो था वो इसका बिरूद किया था अब जानियें कि ये ड्रेन ड्रेन ऑफ वेल्थ क्या थी या फिर ये किस तरह की थियोरी थी तो ये दादा भाई नौरोजी के द्वारा दे गई थियोरी थी ये ड्रेन ऑफ वेल्थ थियोरी इसको आप क्या सकते हैं उनके बुक थी एक पवर्टी एंड अन ब्रिटिस रूल इन इंडिया वहां पर इन्होंने जो था मैंचन किया था इसमें क्या हो सकता है देखें नाम पर ये ड्रेन ऑफ वेल्थ लिखा गया है तो ड्रेन ऑफ वेल्थ का मतलब कया हुआ इसका मतलब हुआ कि प्रॉपरटी तो इन्डियंस की है प्रणतू वह कंजिूम नहीं कर सकते कंजियूम वह किसी और के दोड़़ा किया रहिया और उसका drain हो रहा है उस टाइम British यहां पर rule करते थे तो इन्होंने बड़े ही पर्ष्ट सब्दों में जो था वो Indians को समझाने की कोशिश की थी कि आपी का धन है आपी की मेहनत है इसको जो जो Britishers use कर रहे हैं और आपका जो धन है उसका drain हो रहा है उसका discussion हो रहा है और कहीं बार exam में question पूखे जाता है कि poverty and un-British rule in India यह किताब किसके दोरा लिखी गई थी तो यह दादा भाई जी नौरो जी के दोरा लिखी गई थी यह किताब poverty and un-British rule in India यह किताब बहुत जरूरी है किताब के बारे में ध्यान रखें इस theory के बारे में जान लिया आपने कौन से एर की बात थी तो यह 1867 की बात थी जब यह theory आई थी इस तरह से किताब में के बारे में मेंशन किया गया था यह सारा आपने यहां से ध्यान लगना है आप देखो आर्सी दत आप्शन में दिया गया है ना आर्सी दत ने भी जुथा वो इस दत के दोरा लिखी गई थी क्या इन्हों ने इस ड्रेन आफ वेल्थ थियोरी को जो था वो स्पोर्ट दिया था तो हाँ बिल्कुल दिया था इस थियोरी को इन्हों ने स्पोर्ट अपना तो कि सारे क्वेशन यहां से ध्यान रखें क्वेशन नबर 149 है इसके बाद 149 क्वेशन में बोलते हैं इन विच यह डिजास्टर मेनेजमेंट एक्ट केम इंटू प्रॉमिनेंस तो बोलते हैं कि किस वर्ष जो था वो घोर विप्दा विवस्था अधिनियम जो था लागू हुआ था तो यह जो डिजास्टर मेनेजमे के बारे में यहां से यह जो एक्ट है एक तो आपने यह याद रखना है इसी तरह के कुछ एक्ट है जो एक्जाम में पूछे जाते हैं जैसे की वाइल लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट यह जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है यह कौन से यह का एक्ट है 1972 का जो दो er क्वेंशने अर। कोहाई आईटिवन का जो आउव Tक एक एक है और ही नाइंटेनी सिक्स का एक्ट और इसी तरह एक अनरजी कंसर्वेशन एक्ट divisions एक्ट्ट्र हेस्ट है Deaf 어ained को जिय Natal Green GRIEN TRIBUNAL ACT है जिसको NGT भी आप कहते हैं कई बार NGT की Full Full Form Exam में पुछ जाती है कि NGT की Full Form किया है तो National Green Tribunal ध्यान रखना है येक्ट 2010 का जो हो ACT है एक है compensatory afforestation fund act ये जो है 2016 का ACT है एक KEMPA की Full Form exam में पुछ जाती है C A M P A ये केंपा की फुल फॉर्म आपको पता होने चाहिए कि क्या होती है केंपा की फुल फॉर्म होती है C stand for compensatory A stand for afforestation F stand यहाँ पर आता है F आता है fund के लिए M आता है management के लिए P आता है planning के लिए A आता है authority के लिए तो पूरा नाम इसका हुआ Compensatory Afforestation Fund Management and Planning Authority यह जो है इसका पूरा नाम है तो यह आपने यहाँ से ध्यान रखना है तो यह इस act के बारे में होगा और बाकी सारे act आपने important यहाँ से जान लिए अगला है the science of theosophy तो बोलते हैं कि ब्रहम विद्या तो science of theosophy इसका सही अंसर हो option B option B सही अंसर है octism यह जो है उसाई अंसर हो का octism आपने सहाँ ध्यान रखना है कि इसको हिंदी में जो है वो गुविद्या कहा जाता है और science of theosophy ध्यान रखना है octism को जो हो कहा जाता है आपने इसी तरह के concept साथ में ध्यान रखना है कि किस चीज की study को क्या कहा जाता है जैसे study of bees हमने last time भी पढ़ा था epilogy study of bees को कहा जाता है और इसी तरह आपने ध्यान रखना है study of past culture of human इसको archaeology कहा जाता है archaeology कहा जाता है आपने सुना होगा Archology survey of India study of past culture of human study of life study of life maps की maps की जो study होती है study of map जो होती है उसको cartology जो है वो कहा जाता है study of cosmetics जो होती है उसको cosmetology कहा जाता है और Study of Human Behavior होती है उसको Demology कहा जाता है Demology होता है Study of Human Behavior और Study of Earth को जो है वो Geology कहते है Study of Handwriting को जो है वो Graphology कहा जाता है Study of Cultivation of Fruits, Vegetable, Flower इनको जो है वो Horticulture जो है वो कहा जाता है Study of Water को जो है वो Hydrology कहा जाता है Study of Fungi, जो Fungus की Study जो होती है उसको Mycology माइको लौजी जो है वो कहा जाता है तो यह बहुत सारी स्टडीज आपने यहां से जान ली पहले भी हमने कुछ दिन पहले ही अभी रिवाइस की थी तो यह एक अच्छर वीजन आपका यहां से हो गया नैस्ट कॉशिन देखिए अगले कॉशिन में क्या बोलते हैं बोलते हैं सौराज पार्टी वाज फॉर्मूल इन विज्जे तो बोलते हैं सौराज पार्टी की स्थापना कब की गई थी या फिर इस पार्टी को कब गठित किया गया था तो यह को सौराज पार्टी ध्यान र वो चौरी-चौरा की घटना हुई थी 1922 में वो भी आपने ध्यान रखना है और इसके अलावा जो important अलग-लग scenarios जो था वो history में होते रहे जैसे कि आपने क्या ध्यान रखना है कि इसी तरह का एक scenario है जो 1923 के बाद 1924 में हुआ था 1924 में जो था वो हिंदुस्तान Republican Association जिसको HRA कहा गया इसकी स्थापना जो था हो की गई थी HRA की स्थापना और आपने साथ में ध्यान रखना है कि 1928 में जो था वो हिंदुस्तान Socialistic Republican Association की स्थापना की गई यानि कि HRA को बदल कर HSRA जो था हो बना दिया गया हिंदुस्तान Socialistic Republican Army और 1924 के बाद 1925 में जो था हो काकोरी कांट हुआ था काकोोरी कांट का नाम भी जो था हो बदला था तो करन्ट फेर का करशन उस टाइम ये बना था कि काकोरी कांट का नाम बदल कर जो हो क्या रखा गया है तो काकोरी कांट का नाम बतल कर काकोरी ट्रेन एक्षन रखा गया था क्योंकि इस दुरान क्या हुआ था काकोरी रामक स्थान पर एक ट्रेन में डकैती डाली गई थी और सारा सरकारी खजाना था उसको लूटा गया था तो इसको काकोरी ट्रेन एक्षन जो था वो कहा गया य definitely question number 74 देखिए 74 में बोलते हैं who was the founder of Muslim League तो बोलते हैं कि Muslim League की स्थापना किस ने की थी कब की थी यह सारे question जो है वो important बनते हैं तो नवाब सलीम उल्ला के दौरा जो था हो Muslim League की स्थापना जो था हो की गई थी option C जो हो सभी अंसर है कई बार exam set करने वाला option में नवाब सलीम उल्ला ना option देकर पूरा नाम इनका देता है तो इनका पूरा नाम था है नवाब खवाजा शलीम उल्ला इनका ये पूरा नाम आपने ध्यान रखना है और साथ में ध्यान रखना है कि इनके दोरा मुस्लिम लीग की स्थापना कब की गई थी 1906 में जो था वो मुस्लिम लीग की स्थापना की गई थी ये भी जात में ध्यान रखना है इसके लाव आपने ध्यान रखना है कि Muslim League जो था कहाँ पर form की गई थी तो धाका में जो था वो इसकी स्थापना की गई थी इनके right क्या थे इनके जो पार्टी बनाई गई थे इनके objective क्या थे इनके उधेश्य क्या थे दूसरा ये था और यही party थी जो पाकिस्तान के creation में पाकिस्तान को बनाने में जिसने एक एहम योगदान जो था वो play किया था इसमें बहुत सारे presiding leader रहे जैसे कि मुहम्मद अली जिन्ना जो था ये भी presiding leader थे इसके अगा खान थर्ड भी इसके प्रिजाइडिंग लीडर थे नवाव वकफ उल मुलिक चुथा ये भी थे तो ये सारे चुथा वो इसके प्रिजाइडिंग लीडर थे और भी वह सारे थे प्रन्तु इंपोर्टन्ट वन आप ध्यान लखें तो ये सारे क्वेशन कहां पर इसकी स्थापना की गई कब इसकी स्थापना की गई किसने इसकी स्थापना की उसके उदेश चे क्या थे पाकिस्तान जो बना था तो पाकिस्तान की फॉर्मेशन में किसका हाथ था या नहीं किया इसने स्पोर्ट किया था तो विलकुल इसने प अंदोलन को जो था उस्तागित कर दिया गया था अगर हम थोरा सा डेटेल से यहां से जानेंगे तो आपने ध्यान रखना है कि 1931 में गांधी और इर्विन के बीच में जो था उस्ताओ कहा गया था गांधी जी और इर्विन के बीच में जो मुलाकातें चली थी या फिर समझोते की बातें चली थी तो यह 15 दिनों तक वारता चलती रही थी अंत में जाकर 5 मार्च 1931 को यह समझोता हुआ था जिसमें यह कहा गया था कि कॉंग्रेस के जितने भी नेता है जिनको राजनेतिक कैदी की बना कर रखा है उन सभी को रिहा कर दिया जाएगा अपहरन की गई संपत्ती जो है वो भी वापिस लोटा दे जाएगी स्मूदर तट के निश्चित सिमा के भीतर जो हो नमक तियार करने की अनुमती जो हो दी जाएगी और विदेशी वस्तुओं की दुकानों के समुक जो हो सांतिपूर्ण विरोध लोग कर सकते हैं ये भी परमिशन जो हो दी जाएगी ये सारी परमिशन जो था वो यहां से दी गई थी परिणाम सरूप 1931 में सविग्या अबग्या अन्दूलन जो था वो इसको स्थागित कर दिया गया था परंदू बाद में ये फिर से शुरू हुआ था इसके लावा ध्यान रखना है कि 1931 में ही जो था, वो second goal againstidences ए मआपथ हो गया था, तीसरा goal against 1921 में जूरू हो और 1931 में ही इसमापत हो गया धा तीसरा गोलमेज सम्मेलन ये व signaturesasche बूटा हो चला था ये भी आपने ध्यान रखना है तो तीन गोलमेज्स सम्मेलन ये कब कब हो美味 ये ध्यान रखना है हाँ गांधी इर्विन समझोते के बाद जो दूसरे नंबर का गोलमेट सम्मिलन हुआ था उसमें महात्मा गांधी ने जो था भाग लिया था और महात्मा गांधी ने सिर्फ और सिर्फ दूसरे गोलमेट सम्मिलन में ही भाग लिया था यहां से अगर हम बात करते हैं डांडी मार्च की तो डांडी मार्च का आपको पता है कि 12 मार्च 1930 को स्टार्ट हुई थी 16 अप्रेल 1930 तक जो था वो चली थी हम बात करते हैं असहयोग अंदोलन की तो असहयोग अंदोलन जुताओ कब चला था ये भी आपको पता है कि असहयोग अंदोलन जुताओ गांधी जी के द्वारा चलाया गया था और ये अंदोलन जुताओ लगभग 1920 में चला था month 2022 तक यो था यह चलता रहा और इसके लावा क्यूट Indian moment भारत छोडो moment जो चला था वो कब चला था भारत छोडो moment आपको पता है कि 1942 में जो था वो चला था 1942 में भारत छोडो moment चला था इसी दोरान महातमा गांधी जी के दारा द्वारा ये नारा भी दिया गया था करो या मरो का नारा ये सारे चीजें हो गई यहां से अगला गर्शन देखिए बोलते हैं इंडियन नेशनल कॉंग्रेस इसके दो अलग बाग बन गये एक गरम दल के नहीं था एक तो ये जो था वह सूरत का शैशन हुआ था जिसमें ये अलग हो गई थी option B जो हो जाए अंदर अब सूरत का session था फ्रन्तों सूरत के session के अलावा आपको क्या पता होना चाहिए कि ये कौन से year का session था या फिर कौन से year में Indian National Congress जो था वो अलग होई थी तो आपको ध्यान रखना है कि Indian National Congress 1907 में जो था हो split हो गई थी अलग हो गई थी सूरत में जो था हो session हुआ था इस session की अध्यक्सता जो था वो कौन कर रहा था ये भी आपको पता होना चाहिए कि सूरत session जो 1907 में हुआ ये session रास भियारी घोष जी के दोरा जो था वो अध्यक्सता इसकी की जा रही थी इसके लावा क्या अलावाद में भी को शेशन हुआ था तो आपने ध्यान रखना है कि इलावाद में जो था ये session हुआ था 1910 का ये बिलियम बेडर बरन के दोरा जो था इसको प्रिजाइड किया गया था इससे पहले भी 1892 में 1892 में इलावाद में एक session हुआ था जिसको वियो मोश चंदर बेनर जी ने जो था और इसी तरह लहूर का कोई important session अगर आप याद रखना चाहते हैं तो लहूर का 1909 का session ध्यान रख लें जिसको मदन मोहन मालविया ने जो था फ्रिजाइड किया था कलकत्ता में कौन सा session हुआ था कलकत्ता में भी बहुत सारे session हुए जो 1886 का session है वो जरूरी है दूसरी नमबर का session था और दादा भाई नौरो जी के द्वारा जो था वो इसकी अध्यक्सता की गई थी पहले नमबर का session 1885 में हुआ था और 1885 में जो था ये कलकत्ता में हुआ था इसकी अध्यक्सता जो था वो WC Benergy विमोस चंदर वेनर्जी के द्वारा की गई थी यह आपने ध्यान रखना है तो यह सारे important questions जो है यहां से बनते हैं अलग अलग sessions के बारे में परन्तों आपने ध्यान रखना है कि विमोस चंदर वेनर्जी WC Benergy जो थे ना इन्होंने दो session preside किये थे एक तो यह 1885 का सबसे पहला ही session इनके द्वरा प्रिजाइड किया गये था और इसके अपराण जो 1892 में session हुआ था इलावाद में वो भी इनके द्वरा प्रिजाइड किया गये था तो इसको लेकर confused ना हो जाएं कि क्या मैंने दो session बता दिये तो क्या दोनो ही शैशन प्रिजाइड किये थे या नहीं किये थे तो बिल्कुल सही बात है यह दोनों ही शैशन प्रिजाइड किये गए थे अच्छा महात्मा गांधी जी ने कौन सा शैशन प्रिजाइड किये था हम गांधी जी के बारे में पढ़ रहे थे तो कौन सा शैशन पर अभी तक आपने हमें जॉइन नहीं किया है तो टेलिग्राम पर जॉइन करने के लिए अपने टेलिग्राम से add the rate all exam 31 जो है वो सर्च करना जिन लोगों ने टेलिग्राम ग्रूप जॉइन किया हुआ है उन लोगों को time to time PDF जो है वो प्रवाइड करवाई जा रही है उन लोगों को QG जो है वो प्रवाइड करवाई जा रहे है और जो लोग left कर देते हैं वो automatically block हो जाते हैं एक boat के कारण और उसके बाद वो join या फिर उसके बाद उनको चैनल नहीं मिलता तो टेलिग्राम पर PDFs QG's और इन सभी informations के लिए आप हमें join कर सकते हैं आज की वीडियो में इतना ही काफी है so that's all for today thank you thank you very much for watching and listening it very patiently